Welcome to the the level ten studies. आज हम 9 नवंबर कर, के करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने संयुक्त राज्य अमेरिका के 2020 का राष्ट्रपति चुनाव जीता है? और इसका सही आंसर है option D, Joe Biden. Joe Biden जो है यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन को जीत गए हैं। लोकेशन देख सकते हैं आप मैप में, यह यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जिसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, करेंसी यहाँ की डॉलर है। और इसी के साथ आज हम नॉर्थ अमेरिका के कुछ बेस और गल्फ के बारे में जानते हैं, जिसे हम प्रमुख सागर और खाड़ी कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे ब्यूफोर्ट सागर है, बूथिया की खाड़ी, बैफिन की खाड़ी, हडसन की खाड़ी, लैब्राडोर सागर है, सेंट लॉरेंस की मतलब गल्फ है, Gulf of Saint Lawrence, Gulf of Fundy और Gulf of Chesapeake, Gulf of Mexico, Gulf of Campeche, Gulf of Darien, Caribbean Sagar, Gulf of Panama, Gulf of California और गल्फ ऑफ अलास्का और बेरिंग सागर है नॉर्थ अमेरिका में। जोसेफ रॉबिनेट बिडेन जो कि अमेरिकन पॉलिटिकल और प्रेसिडेंट चुने गए हैं यूनाइटेड स्टेट्स के, और इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को हराया है और यह फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट बने हैं और यह जनवरी 2021 से अपना कार्यभार संभालेंगे। यह ओल्डेस्ट पर्सन है जो कि प्रेसिडेंट बने हैं बिडेन, ठीक है, इनसे पहले डोनाल्ड ट्रंप थे। और जोसेफ जो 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 बिडेन जो है उनकी पार्टी का नाम है डेमोक्रेटिक पार्टी। कुछ रिवीजन यूएसए का, इंडिया और यूनाइटेड स्टेट्स ने साइन किया है basic exchange and cooperation agreement. Next point है, यूएस ने फॉर्मली विड्रॉल कर लिया है पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला सौर आधारित सौर आधारित एकीकृत बहुग्राम जल आपूर्ति परियोजना किस राज्य में शुरू किया गया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश में। India first solar based integrated multi village village water supply project जो है वह लॉन्च किया गया है। यूनियन जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत जिन्होंने डेडिकेट किया है इंडिया को पहला solar based integrated multi village water supply project जो कि अरुणाचल प्रदेश के पीपल्स को दिया गया है, डेडिकेट किया गया है। Solar based lift water supply project जो है वह 39 विलेजेस के लिए मतलब इसे स्टार्ट किया गया है जो कि लोअर दिबांग वैली डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं, नॉर्थ ईस्ट अरुणाचल प्रदेश की। इसी के साथ चीफ मिनिस्टर ने इसी इवेंट में लॉन्च किया है अरुणाचल जल संकल्प। यह एक स्टेट गवर्नमेंट ने डेडिकेट किया एक फ्लैगशिप प्रोग्राम जो कि सप्लीमेंट करेगा जल जीवन मिशन और ड्रिंकिंग वाटर सिस्टम को बना के रखना है। कुछ रिवीजन अरुणाचल प्रदेश के बारे में। नेचीपू टनल जो कि अरुणाचल प्रदेश में ही सिचुएटेड है। बूमला बॉर्डर पास जो है वह अरुणाचल प्रदेश में ही है।
यहाँ के सीएम है पेमा खांडू, गवर्नर यहाँ के बी डी मिश्रा हैं। Mouling national park, Namdapha national park और टाइगर रिजर्व भी है नामदफा, कामलंग टाइगर रिजर्व और पाके टाइगर रिजर्व यहीं पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य श्रेणी में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? Which state has top the best state category under the national water awards 2019? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी तमिलनाडु ने अभी हाल ही में बेस्ट स्टेट अभी नेशनल वाटर अवार्ड्स 2019 की घोषणा की गई है, जिन्हें अभी दिया जाएगा 11 अक्टूबर से तेरह बारह अक्टूबर तक, ठीक है। और इसमें तमिलनाडु ने जो है वह बेस्ट स्टेट कैटेगरीज में अवार्ड जीता है। और भी कुछ कैटेगरीज हैं, उनके भी नाम देख लेते हैं। मिजोरम ने स्पेशल कैटेगरी में बेस्ट स्टेट का अवार्ड जीता है। बेल्लोर और कुरूड डिस्ट्रिक्ट, इन्होंने फर्स्ट और सेकंड जो पोजीशन है वह प्राप्त की है रिवाइवल ऑफ रिवर कैटेगरीज में। कोवल कुलुंगल पाथु कप्पू अमईपू, यह कोयम्बटूर में एक यूनिवर्सिटी है। और इसी के साथ शक्तिनाथन गानपथी पांडियन ऑफ अन्ना यूनिवर्सिटी, इन्हें इन्हें दोनों यूनिवर्सिटी को फर्स्ट और सेकंड प्राइज मिला है वाटर वॉरियर कैटेगरी में। केरला तमिलनाडु के बारे में कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन। चीफ मिनिस्टर यहाँ के ई के पलाना स्वामी है, गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित है। यहाँ पर गैंडी नेशनल पार्क है, Gulf of Mannar marine national park, Indira Gandhi national park, Mudumalai national park और मुकुर्ती नेशनल पार्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अटल इनोवेशन मिशन ने किस देश के साथ A I M series innovation programme 3.0 launch किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, रशिया और इंडिया दोनों ने मिलकर A I M serious series innovation programme 3.0 launch किया है। रशिया की लोकेशन आप मैप में देख सकते हैं। और रशिया के बारे में भी अब हम कुछ सागर और नदियों के बारे में जानते हैं। जैसे कि जो आप देख रहे हैं ये वाइट वाइट सी है, यहाँ पर वाइट सी, यहाँ पर डेविना और मैजिन नदी, जो मैजिन रिवर है और डेविना रिवर, ठीक है, ये यहाँ पे गिरती हैं। सेकंड हम बात करेंगे वॉरेंट सी की, ये जो वॉरेंट सी है यहाँ पे पैचोरा नदी गिरती है, ठीक है। थर्ड हम बात करेंगे कारा, कारा सी, यहाँ पे ओबी, ठीक है, और ओबी के साथ साथ एक येनिसी नदी है ये रही, ठीक है, ओब और येनिसी रिवर जो है वह कारा सागर में गिरती है। नेक्स्ट है लैपटेप, लैपटेप सी, लैपटेप सी में लेना, ठीक है, और याना, लेना और याना ये दोनों नदियाँ गिरती हैं। अब हम बात करेंगे ईस्ट साइबेरियन सी के बारे में। यहाँ पर कोलियामा नदी गिरती है, ठीक है, कोलियामा से कोलियामा नदी गिरती है ईस्ट साइबेरियन सी में। उसके बाद बैरिंग सागर है, बैरिंग सागर में जो है बैरिंग सी में युकान नदी गिरती है और ऑक्टोस्क सागर, यहाँ पे भी युकान नदी जो है वह गिरती है।
कैपिटल जो है रशिया की वह मॉस्को है और प्रेसिडेंट यहाँ के व्लादिमीर पुतिन है और करेंसी यहाँ की रशियन रूबल है। अटल इनोवेशन मिशन और सीरीज, ठीक है, रशिया की जो है इन दोनों ने लॉन्च किया है A I M series innovation programme 3.0। यह एक 14 दिन का वर्चुअल प्रोग्राम है इंडिया और रशिया के स्कूल चिल्ड्रंस के लिए। ये जो सीरीज़ प्रोग्राम है उसमें डेवलप किया जाएगा टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन जो कि वेब और मोबाइल बेस्ड होगा दोनों ही कंट्रीज़ के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने मछली पकड़ने वाले समुदाय के लिए पर्यावरण स्थायी कार्यक्रम परिवर्तनम शुरू किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, केरला ने स्टार्ट किया है, लॉन्च किया है इको सस्टेनेबल प्रोग्राम परिवर्तनम जो कि फिशिंग कम्युनिटीज़ के लिए है। केरला ने लॉन्च किया है एक स्कीम, ठीक है, जो कि बेटर लाइवलीहुड प्रोवाइड करेगी फिशर फॉक्स को। परिवर्तनम यह गारंटी देता है फिक्स प्राइस और फिक्स कैचर्स की फेयर कंपनसेशन के लिए। यहाँ पे स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पे एराबिकुलम नेशनल पार्क है, Silent Valley National Park, Periyar National Park, Anamudi Shola National Park, Mathikettan Shola National Park और पंपादुम शोला नेशनल पार्क है। चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन है और आरिफ मोहम्मद खान यहाँ की गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री ने किस राज्य में रो पैक्स टर्मिनल का उद्घाटन किया है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, गुजरात में Prime Minister has inaugurated the ro pax terminal. Prime Minister Shri Narendra Modi ने इनॉग्रेट किया है रो पैक्स टर्मिनल हजीरा से, ठीक है। और ये जो रो पैक्स फेरी सर्विस जो है वह हजीरा से लेकर गुजरात में गोगा तक चलेगी और इसका उद्घाटन वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू किया गया है। और इसी के साथ जो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग है उसका नाम बदल दिया गया है, अब उसका नाम हो गया है Ministry of Ports Shipping and Waterways. Ropax service जो है वह हजीरा से गोगा के बीच में चलेगी, ठीक है। और यह साउथ गुजरात के सौराष्ट्र के लोगों के लिए इसे चलाया गया है, रोपैक्स फेरी को सर्विस को स्टार्ट किया गया है। और यह जो डिस्टेंस है जिसमें 10 से 12 घंटे लगते थे, अब 3 से 4 घंटे लगेंगे। अगर हम कुछ स्टैटिक इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ के सीएम है गुजरात के विजय रामनिकलाल रूपानी और गवर्नर है आचार्य देवव्रत। यहाँ पे जो नेशनल पार्क है वह Vansda National Park, blackbuck, Gir और marine Gulf of Kutch National Park है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टाइग्रे क्षेत्र समाचारों में है, यह किस देश में स्थित है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यह इथोपिया में स्थित है टाइग्रे। ये आप मैप में देख सकते हैं इथोपिया, ठीक है। और टाइग्रे जो है वो नॉर्थ में है, ठीक है। और करेंसी जो है इथोपिया की वह आदिस अबाबा है, ठीक है। और आदिस अबाबा कैपिटल है और करेंसी यहाँ की जो है वह इथोपियन बिर है।
और यहाँ पे कुछ इथोपिया यहाँ पे आप देख ही सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे गल्फ ऑफ एडन है, यहाँ पे ये रेड सी वाला एरिया है, ठीक है। इरिटेरिया नॉर्थ में आप देख सकते हैं, यहाँ पे ब्लू नील रिवर है, लेक ऑफ, ये लेक ऑफ रेड ऑफ और लेक यहाँ पे एक लेक च्यू है छोटी सी, और लेक अबेया। इथोपिया, ठीक है, जहाँ पर जो है सिविल वॉर जो है एक तरह से स्टार्ट ही हो गया है, जब इथोपिया के जो प्राइम मिनिस्टर अबी अहमद हैं उन्होंने अनाउंस किया है, अपनी ट्रूप्स को ऑर्डर दे दिया है कि वह जो वॉयलेंट अटैक जो आर्म फोर्स के द्वारा नदन टिग्रे रीजन में हो रहे हैं उसके लिए। टिग्रे रीजन जो है वह नदन मोस्ट है, नाइन रीजन जो इथोपिया का जो नाइन रीजन है केलत जिसे बोला जाता है, उसके नदन मोस्ट में है टिग्रे रीजन। टिग्रे जो है वह होमलैंड है, यहाँ पे टिग्रे रहते हैं, यूरोप रहते हैं और कोनामा पीपल्स रहते हैं। टिग्रे जो है वह जाने जाते हैं रीजन वन, क्योंकि वह फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग इन्हें रीजन वन के नाम से जाना जाता है, क्योंकि नौ रीजन्स है ना इसलिए। और यहाँ की जो कैपिटल और लार्जेस्ट सिटी जो है वो मैकले है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट्सएप ने यूपीआई पेमेंट के लिए कितने बैंकों के साथ साझेदारी की है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पाँच। व्हाट्सएप ने पार्टनरशिप की है फाइव इंडियन बैंक्स के साथ वह पेमेंट सर्विस की प्रोसेस के लिए। वो जो पांच बैंक्स हैं उनके हम नाम देख लेते हैं, State Bank of India, H D F C bank, I C I C bank, Axis bank, Jio payment banks. Next question है, सारनाथ निम्नलिखित में से किस नदी के संगम के पास स्थित है? और इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, गंगा और वरुणा नदी के संगम के पास स्थित है सारनाथ। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट करेंगे कई सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट वाराणसी में, जैसे कि होंगे सारनाथ लाइट और साउंड शो। सारनाथ वह प्लेस है जो कि लोकेटेड है दस kilometre north east of Varanasi city के। यह संगम है गंगा और वरुणा रिवर का उत्तर प्रदेश इंडिया में। यहाँ पे डियर पार्क है सारनाथ में, जहाँ पर गौतम बुद्ध ने फर्स्ट टॉट मतलब पढ़ाया था, धर्म की पढ़ाई जो है फर्स्ट स्टार्ट की थी, धर्म चक्र परिवर्तन जिसे बोलते हैं, जहाँ पर Buddhist Sangha came to in existence और जिसे बोला जाता है enlightenment of Kondanna. After referred as Isipatnam, ठीक है, this city is mention by the Buddha as one of the four places of pilgrimages to which his devout followed should visit. मतलब जो भी बुद्धा के जो फॉलोअर्स हैं वो इस जगह पे जरूर विजिट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which day international day of radiology is observed? और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सात, सॉरी ऑप्शन डी, इसका सही आंसर है आठ नवंबर। आठ नवंबर को international day of radiology observe किया जाता है, याद रखना आठ।
वर्ल्ड रेडियोलॉजी रेडियोग्राफी, मैं शायद रेडियोलॉजी बोल दिया है, हाँ ठीक है, ठीक है। वर्ल्ड रेडियोग्राफी डे जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है 8 नवंबर को हर साल। और कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था who has been named as the brand ambassador for Namami Gange project during the Ganga Utsav 2020, और इसका सही आंसर है ऑप्शन डी चाचा चौधरी जो है वह गंगा उत्सव 2020 के दौरान नमामि गंगे परियोजना के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नामित किए गए हैं। इसका आंसर 30 है। ठीक है, वर्ल्ड वाइड फंड रिपोर्ट के अनु-, अनुसार जो है 2050 तक 30 इंडियन सिटीज़ जो है वह वाटर रिस्क फेस करेंगी। ये बिल्कुल ठीक है। यूएसए ने विड्रॉन कर लिया है पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट से। ये आज हमने क्वेश्चन आपको बताया भी है कि ये गुजरात है। मोटो टनल जो है वो पाकिस्तान। आपके लिए क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र और आसपास के क्षेत्रों में वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसी के साथ 8 नवंबर के revision question, southern naval command Indian military की जिनके द्वारा कंडक्ट की गई है जॉइंट ट्राई सर्विस एक्सरसाइज जिसका नाम है ब्लू स्ट्राइक, मतलब ब्लू स्ट्राइक जो है वह किस कमांड के द्वारा स्टार्ट की गई है? क्वेश्चन इस तरह है, क्या चाइना ने सक्सेसफुली लॉन्च किया अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट EOS-01? इसी के साथ 9 और सैटेलाइट्स भी हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है नागालैंड ने सेटअप किया है बिकेम द लार्जेस्ट केयर और क्यूर सेंटर एलिफेंट के लिए, जो वर्ल्ड में एलिफेंट के लिए लार्जेस्ट केयर और क्यूर सेंटर जो है वह नागालैंड में सेटअप किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है श्रीलंका ने ओपन किया है मदरसा ट्रांसजेंडर मुस्लिम के लिए। आप इनके आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए। इसी के साथ 9 नवंबर का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। Thank you so much.